Finally guys OnePlus 10 Pro device के अंदर इंडिया में ऑक्सीजन ओएस 13.1 का सेकंड अपडेट है, वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसी नए अपडेट के अंदर आपको कौन कौन से नए फीचर और चेंजेस हैं वो देखने को मिलते हैं और दो बड़े चेंजेस हैं वो यहाँ पर किए गए हैं वन प्लस की तरफ़ से, जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। सो अगर आप लोग OnePlus ten Pro device है वो यूज़ करते हो सो वीडियो को कंप्लीट देखना। वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार यहाँ पर विजिट कर रहे हो तो इसको आप लोगों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं OnePlus ten Pro device के लिए कौन सा अपडेट है वो रिलीज किया गया है। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा, अगर आप लोगों ने ये वाला Telegram चैनल है इसको ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपके साथ में इंफॉर्मेशन है वो पहले ही शेयर कर दी गई है कि जो अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है OnePlus ten Pro five G device के लिए। गाइज मैं आप लोगों से बात करूं अपडेट के बारे में, सो ऑक्सीजन ओएस 13.1 का आप लोगों को अपडेट है वो देखने को मिलता है और अपडेट का वर्जन नंबर है वो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ई एक्स जीरो वन। और वहीं मैं आप लोगों से बात करूं अपडेट की टोटल साइज के बारे में, सो two hundred forty point twenty two M B आप लोगों को अपडेट की टोटल साइज है वो देखने को मिलती है। तो ठीक ठाक यहाँ पर आप लोगों को जो अपडेट की साइज है वो देखने को मिलती है इस अपडेट के अंदर, ना ही तो ज़्यादा ज़्यादा है और ना ही आप लोगों को ज़्यादा कम देखने को मिलती है। अभी हम लोग बात करते हैं इस अपडेट के अंदर आपको फर्स्ट सबसे बड़ा चेंज है ना वो यहाँ पर कौन सा देखने को मिलता है। तो गाइस इस अपडेट के अंदर आप लोगों को मई 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का जो अपडेट है वो देखने को मिल जाता है। अभी हम लोग एकदम से तो लेटेस्ट है वो नहीं कह सकते हैं क्योंकि आज आप लोगों को डेट मिलती है वन जून और ये जो अपडेट है वो रिलीज किया गया था थर्टी वन मई को। तो ये जो अपडेट है इसके अंदर अगर जून का सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट आ जाता तो यहाँ पर काफी अच्छी बात रहती। अब कुछ यूजर्स बोलेंगे कि यार मई मंथ के अंदर जून का अपडेट है वो कैसे आ सकता है, तो भाई आता है। सैमसंग की कई डिवाइस होते हैं उनके अंदर अगर लास्ट में अपडेट है ना वो रिलीज किया जाता है किसी मंथ के अंदर, तो जो आगे वाला मंथ स्टार्ट होता है ना उसका सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट है वहां पर प्रोवाइड किया जाता है। तो ये तो हो गया फर्स्ट चेंज। बाकी मैं आप लोगों से बात करूं सेकंड चेंज के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको यार बता दूं वन प्लस की यहाँ पर ये तो तारीफ है ना वो करनी होगी कि वन प्लस क्लियरली बताता है कि सिस्टम के अंदर और कैमरा के अंदर या फिर परफॉर्मेंस के अंदर कौन कौन से चेंजेस है ना वहां पर हुए हैं इस अपडेट के अंदर। चाहे आप लोग ले लो Xiaomi, Poco, Vivo या फिर सैमसंग को भी आप लोग ले लो, इन ये ना वो कभी भी नहीं बताते हैं कि आपको सिस्टम के अंदर कैमरा के अंदर कौन कौन से नए फीचर हैं वो देखने को मिलते हैं। ये जो नॉर्मल अपडेट है वो रिलीज किया जाता है जिसकी साइज आपको दो सौ ढाई सौ एम बी मिलती है। कोई भी ब्रांड नहीं बताता है कि आपको कौन कौन से नए चेंजेस हैं वो देखने को मिलते हैं इस अपडेट के अंदर। हमको मेहनत करके यहाँ पर पता लगाना पड़ता है कि कौन कौन से चेंजेस हैं वो यहाँ पर किए गए हैं इस ब्रांड की तरफ से इस अपडेट के अंदर। लेकिन वन प्लस के केस के अंदर ये काफी ज्यादा अपोजिट हो जाता है।
इजीली हम लोगों को पता चल जाता है कौन कौन से चेंजेस हैं वो वन प्लस की तरफ से किए गए हैं। तो सिस्टम के अंदर एक और इंप्रूवमेंट है वो किया गया है इंप्रूव सिस्टम स्टेबिलिटी। तो फोन की परफॉर्मेंस है उसको भी यहाँ पर इंक्रीज किया गया है इस अपडेट के अंदर। और मैंने आपको जो बताया था ना, दो बड़े चेंजेस हैं वो किए गए हैं इस अपडेट के अंदर। फर्स्ट तो हो गया मई 2023 का सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट, और सेकंड बड़ा चेंज है आपको ये देखने को मिलता है Hasselblad का आप लोगों को जो ब्रांडिंग है, वाटर मार्क है, वो देखने को मिलेगा आपके कैमरा के अंदर। जब भी आप लोग कोई नई फोटो है ना वो क्लिक करोगे तो आपके कैमरा के अंदर एक नया फीचर है वो यहाँ पर अब से ऐड हो जाएगा। जैसे आप लोग इस अपडेट को अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर लोगे Hasselblad का, उसके जरिए क्या होगा, जैसे आप लोग फोटो क्लिक करोगे जो वाटर मार्क पहले आपका नॉर्मल आता था ना वो यहाँ पर Hasselblad के लोगों के साथ में आएगा, प्लस कैमरा स्पेसिफिकेशन के साथ में आएगा। अगर आप लोग कोई प्रो वीडियो या फिर जो फोटो है ना वो शूट करोगे तो उसकी जो स्पेसिफिकेशन है ना, जैसे कि ISO, शटर स्पीड, तो यही कुछ आप लोगों को जो कैमरा के मेन मेन चेंजेस है ना, जिनको कि हम लोग कहते हैं इन्हीं से फोटो है वो हम लोग क्लिक करते हैं, उनकी जो स्पेसिफिकेशन है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ये कुछ चेंजेस हैं वो वन प्लस के तरफ से किए गए हैं, जो कि गाइज मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए हैं। और हम लोग बात करें बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में, तो यूजर का आप लोग खुद रिव्यू है वहाँ पर चेक कर सकते हो। आफ्टर इस अपडेट के बाद में आप लोगों को बैटरी बैकअप है वो काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलता है, क्योंकि OnePlus 10 Pro device के अंदर आप लोगों को ऑलरेडी टू OS update है वो मिल चुके हैं। So OnePlus 10 Pro battery improve. तो ये जितने भी जो स्क्रीनशॉट है वो मैंने आपके साथ में पहले ही शेयर कर दिए अपने इस Telegram चैनल के अंदर। तो अगर आप लोगों ने इसको अभी तक भी ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, और वीडियो अगर आपको ये अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर प्रेस कर लेना। मैं मिलता आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।